आज मैं आपको बताऊंगा कैसे उल्लू तंत्र से अपने जीवन की सारी समस्याओं को कैसे दूर करें जे ऐसा माना जाता है कि कमल वासनी महेश्वरी की जो सवारी है वो उल्लू है और वही है जो मातेश्वरी को एक जगह से दूसरी जगह जो है लेकर जाती है और उनको चंचलता प्रदान करती है जे तो ये तंत्र जो है उल्लू तंत्र से आया है जो कि मातेश्वरी को आपके घर में ही रख देगा मतलब वो और कहीं नहीं जा पाएंगे एक बार आपके पास पैसा आ गया तो आपकी तिर्जवरी में ही रहेगा और कहीं नहीं जा पाएगा क्योंकि स्थ्रि लक्ष्मि जो है वह बहुत जरूरी होती है चन्चल तो सब के पास होती है आज है कल लेकिन जो स्थ्रि लक्ष्मि दोटका है तो गौर से सुनिगा ये मैंने आस तक अभी शेयर नहीं किया लेकिन मैं आज आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो मेरी बाते सुनते हैं जो मेरे मंत्रों का अनुसरन करते हैं या फिर जो भी मैं बताता हूँ उसको सुनते हैं कि हाँ भई इसमें है कुछ सच्चाई और मेरा अनुसरन करने वाले कुछ तो लाब हो तो ये सिद्ध मंत्र जो मैंने आस तक कभी किसी को नहीं बताया मैं आपको बता रहा हूँ तंत्र ऐसा है कि दिवाली की रात में एक उल्लू का पंक ढूंड ये या फिर उससे पहले आप ढूंड के रख सकते हो लेकिन याद रहे ये किसी से लेना नहीं है ये आपको खुद ढूंडना है जे उल्लू का गिरा हुआ पंक ढूंडे और उसको अगर आपको मिल जाए तो उसकी सिद्धी करनी है आपको दिवाली की रात में वो मैं आपको बताऊँगा कैसे करनी है मुझे कॉल कर लेना ट्रिपल लाइन 284 1625 में और उस पंक को जला कर चांदी के किसी लॉकेट में भर कर आपको मंदिर में रख देना है और रोज उसको धूब दीपक दिखानी है तो जिन्दगी भर जब तक आप ये प्रोसेस करोगे आपके पास कभी पैसो की कमी नहीं आएगी व्यापार आपका बढ़ता रहेगा दिन रात आप उसमें उन्नती करते जाओगे और जहां तक बात रही पैसो की आप यूं समझ लीजे आपके पास आपके घर में स्विस बैंक आ जाएगा कि लक्षमी एक बार आई तो वो वापिस नहीं जाएगी वो स्त्री लक्षमी हो जाएगी जी पैसा अगर दो रुपे भी आपके पास आए तो वो दुबार वहां से जाएंगे नहीं वो उसको मतलब दो को चार करेंगे चार को आठ जी पैसो को अगर बढ़ाना है तो ये उपाई कीजिए और फिर आप देखिए कैसे पहले ही दिन से आपके पास पैसो का अंबार लगना शुरू हो जाएगा अगर कुछ भी इसके बारे में पूछना हो तो मुझे कॉल कर सकते हो और मेरी वेब साइट है वशीकरन-yantra.com धन्यवाद